नमस्कार। आ, lata mangeshkar पर हम जो खास कार्यक्रम कर रहे हैं, उनको श्रद्धांजलि दे रहे हैं, उन पर हमारे सा-, उस कार्यक्रम में हमारे साथ आज एक खास मेहमान है, एक ऐसे शख्स जो कई सालों तक lata mangeshkar को बड़ी अच्छी तरह से जानते थे और उनमें और लता जी के बीच में एक खास कनेक्शन है जो मैं कुछ ही समय में आपको बताऊंगा। हमारे साथ है, आ, फिल्म इंडस्ट्री के मशहूर राइटर, एक ज़माने में एक्टर भी रहे हैं, 25 फिल्में की है और, आ, आज के सुपरस्टार Salman Khan के पिताजी, लेकिन अपने आइडेंटिटी में सलीम खान। नमस्कार सलीम खान जी। शुरुआत करते हैं कि lata mangeshkar जी, लता दी और आपके बीच एक स-, एक कनेक्शन है।
बहुत बड़ा। तो कनेक्शन ये है कि वो इंदौर की पैदाइश है और क्रिकेट की बहुत शौकीन थी और वो पैदा हुई हैं उस जगह के ऊपर कि, कि जहाँ के ग्रेटेस्ट क्रिकेटर्स इंडिया के थे, मुश्ताक अली और सी के नायडू।
बिल्कुल।
और होलकर टीम जो थी वो बहुत बड़ी स्ट्रांग टीम थी उस ज़माने में और क्रिकेट के लिए बहुत मशहूर था इंदौर।
बिल्कुल, क्योंकि आ, आप भी इंदौर से आते हैं, आप भी क्रिकेट के बड़े शौकीन हैं और तो lata mangeshkar जी और सलीम खान के बीच इंदौर का नाता है।
जी हाँ, हाँ जी, हाँ, हाँ, क्रिकेट। ये और यहाँ तक ये है कि मैंने इतना भी कहा कि अगर मेरे जाने के बाद, अब मेरी भी उम्र हो गई अस्सी के ऊपर, मेरे जाने के बाद अगर मुझे अच्छे कोई गलत काम तो किया नहीं, अच्छे काम किए हैं, तो अगर जन्नत मिलेगी और अगर वहाँ विस्की नहीं मिली और क्रिकेट नहीं मिला तो वापस आ जाऊँगा।
जी। जी।
<laughs>
<laughs> तो आप चाहते हैं कि ऐसी ज-, इंदौर में उस जमाने में खासियत, जैसे आपने कहा क्रिकेट की ख-, एक, एक खासियत थी, अ, मुश्ताक अली जी, सी के नायडू, होलकर की बड़ी टीम हुआ,
हाँ। सात, सात प्लेयर इंडिया में खेलते थे, इंदौर इंडिया के लिए खेलते थे।
7 प्लेयर इंदौर के थे जो इंडिया के लिए खेलते थे। तो फिर ये म्यूजिक जो था, संगीत का जो ट्रेडिशन था जिससे लता जी, अ, अ, का नाता है, वो भी, अ, इंदौर का था।
जी जी, बहुत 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 बड़े बड़े सिंगर वहाँ से निकले हैं।
जी।
हाँ, वो बहुत बड़े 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 वो क्लासिकल सिंगर थे, वहाँ से बहुत बड़े बड़े सिंगर निकले हैं और अभी भी हैं वहाँ सिंगर।
जी।
और बहुत बड़ा शौक था लोगों को अपना म्यूज़िक का, तो इसलिए लता जी का मतलब जब भी मिलता था मैं कभी तो उनको वही कहते हैं इंदौर वाले। मैं गया भी था उनके घर इंदौर में, उनका घर देखा मैंने बाद में, जब मुझे मालूम पड़ा कि ये इनका लता जी का घर है।
अच्छा।
और ये राज साहब की जो tribute लिखी थी ये उनको भिजवाई मैंने, उनका उसका पेन ड्राइव, और उन्होंने दो तीन दिन बाद सुना और मुझे फ़ोन किया और कहा कि ये जो आपने भेजा है मेरे लिए, मैंने उसको पूरी तरह सुना और मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं ये सब देख रही हूँ, ये सब मेरे ज़माने में हुआ है।
जी।
ये राज साहब की जो ग्रोथ थी एज ए
मैं मैं अपने व्यूअर्स को बता दूं कि सलीम साहब ने एक बहुत ही बेहतरीन ऑडियो निकाला है, राज कपूर के लिए ट्रिब्यूट दिया है, करीब 15-20 मिनट का। अगर आपको मौका मिले ज़रूर सुनिए, क्योंकि आ, सलीम खान का मानना है कि उन्होंने राज कपूर जैसा टैलेंटेड कोई इंसान देखा नहीं है।
नहीं नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल जी
बिल्कुल। और उस ज़माने में हम अब फिफ्टीज़ की बात करते हैं और मैं सुन रहा था ऑडियो, राज कपूर के पिक्चर में गाने जो हुआ करते थे और लता जी जिस तरह से शंकर जयकिशन की म्यूजिक है, शैलेंद्र के लिरिक्स है, तो फिर ये रात भीगी भीगी या प्यार हुआ इकरार हुआ, क्या था वो?
जी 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 जी
आप किस तरह से उस जमाने के म्यूजिक और लता जी की सिंगिंग, राज कपूर की डायरेक्शन, सॉन्ग पिक्चराइजेशन।
सर सर मैं तो ये मानता हूँ कि ये जो लता जी को जो ये टैलेंट मिला था, इसके लिए अपने मैथोलॉजी में एक छोटी सी कहानी है और मेरे ख्याल से बहुत से लोग नहीं जानते होंगे।
जी जी।
अपने लक्ष्मी जी, लक्ष्मी गई और भगवान से कहा कि मुझे कुछ दीजिए, तो उन्होंने कहा कि तू जिसको चाहे जो दे सकती है, छीनने का अधिकार मेरे पास होगा। पैसा देते हैं जो कि एक झटके में चला जाता है, समझे, पैसे ही दे सकते हैं लक्ष्मी। तो उनको भी पता लगा सरस्वती को कि लक्ष्मी को कुछ मिला है आज। तो उन्होंने कहा कि आपने लक्ष्मी को कुछ दिया है, मुझे भी कुछ दीजिए। तो उन्होंने कहा कि तू जिसको चाहे जो दे सकती है, छीनने का अधिकार मेरे पास नहीं होगा। अब ये उनकी आवाज़ जो है उनके बाद भी सालों तक चलती रहेगी, ये जाएगी नहीं। और इस हर हर म्यूज़िक के वाले के साथ यही हुआ है कि वो चलते ही रहते हैं, वो गाने कहिए या कुछ कहिए, लोगों के फेवरेट हो जाते हैं ऑल that. तो ये जो ये ये जो मिली है, दुआ मिली है, ये भगवान, हाँ भगवान।
ये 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 तो केवल भगवान दे सकता है, वॉइस फ्रॉम हेवन.
मैं तो बहुत से लोग तो ये कहते हैं कि ये तो ये ये इंसान की आवाज़ ही नहीं है, इतना मॉड्यूलेशन उसमें, इतनी मतलब मिठास। और जैसे कि मैंने आपसे ये कहा कि लता जी के बारे में <clears throat> वो देना भी, इंटरव्यू देना भी कोई मतलब ही नहीं रखता। कितने एडजेक्टिव सब इस्तेमाल हो चुके हैं। Now I am a man in the business of words, but मेरे को भी ये समझ में नहीं आता कि मैं कहाँ से शुरू करूँ और कहाँ ख़त्म करूँ।
Yes, no more adjectives left to describe.
नहीं नहीं नहीं, है ही नहीं, है ही नहीं, कोई एडजेक्टिव नहीं है।
पर आपने एक बड़ी बात कही, आपने कहा कि जो उस तरह की जो आवाज है, और गुलजार साहब ने बड़ा अच्छा लिखा था किनारा पिक्चर में, मेरी आवाज ही मेरी पहचान है।
हाँ जी मैं पहचान
आप कह रहे हैं कि 10 साल बाद, 20 साल बाद भी लता मंगेशकर अपने आवाज के लिए जानी जाएगी, क्योंकि वो गाने तब भी लोग सुनेंगे।
नहीं नहीं, वो चलेंगे, लाइफ भर चलेंगे, वो तो दुआ है उसके लिए। <laughs> मैं सबको वो जो पहला कहा कि अब ये पैसा जो है लक्ष्मी की देन है, एक झटके में चली जाती है।
जी बिल्कुल।
पता लगा कि सुबह नहीं है, रात को थी सुबह सुबह नहीं है, मगर ये जो देन है, ये ये सरस्वती की देन, इनको वरदान है कि आप ज़िंदगी भर तक चलेगी।